Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस, आज मैं puja ki story लेकर आई हूँ। पूजा की शादी बहुत ही अच्छे से संपन्न हो जाती है, कहीं कोई बाधा नहीं आती है। विदाई की तैयारी चल रही होती है, पूजा सबसे मिलकर बस कार में बैठने ही वाली होती है, लेकिन अचानक से उसने कुछ ऐसा सुन लिया कि वो कहती है, पापा मैं ससुराल नहीं जाऊंगी। पूजा ने क्या सुना, इसके लिए आपको स्टोरी आगे मैं बताती हूँ कि पूजा ने ऐसा क्या सुना। चलिए, पूजा जो कहती है पूजा के बारे में जानते हैं कि पूजा कौन थी। तो गाइस, पूजा एक बहुत ही पढ़ी लिखी अच्छी लड़की थी। उसके पापा मिडिल क्लास फैमिली के थे, कोई बहुत ज़्यादा पैसे वाले नहीं थे कह सकते हैं, बस एक छोटी सी दुकान थी। लेकिन उन्होंने पूजा की कोई पालन पोषण में, पूजा उनकी इकलौती बेटी थी, उन्होंने कोई कमी नहीं रखी थी। पूजा को वो हर एक चीज़ देने की कोशिश करते थे जो एक अच्छे घर के बच्चों को मिलती है। तो गाइस, वो अपने पूजा की पढ़ाई लिखाई भी अच्छे स्कूल से कराया। पूजा की जो भी चीज़ें ज़रूरत होती उसके पापा तुरंत उसे हाजिर कर देते। इस तरह करते करते पूजा की पढ़ाई हो गई, पूजा ग्रेजुएशन कर लिया। अब उसके पापा ने उसकी शादी एक बहुत ही अच्छे लड़के से, और कह सकते हैं एक मिडिल क्लास फैमिली के इंजीनियर लड़के से शादी कर दी। घर वाले ने भी ज़्यादा, ससुराल वाले भी उसके ज़्यादा डिमांड नहीं किया, क्योंकि पूजा बहुत सुंदर अच्छी पढ़ी लिखी थी, तो उन्होंने भी, उनके पास सब कुछ था, तो उन्होंने भी कहा कि चल, कोई ज़्यादा डिमांड नहीं थी, तो इनके शादी तय हो जाती है, इंगेजमेंट हो जाता है, घर में शादी की तैयारी होती है। इंगेजमेंट भी उन्होंने अपने हैसियत से बढ़कर बहुत ज़्यादा सब कुछ अच्छे से किया कि कहीं पूजा के ससुराल वाले को बुरा ना लगे, उन्होंने सब कुछ अच्छे से कर दिया। फिर शादी की तैयारी होती है तो पूजा कहती है, पापा आप अपने लिए कपड़े नहीं खरीदोगे? तो उसके पापा बोलते हैं, नहीं बेटा, मैं अपने लिए कपड़े हैं तो मेरे पास कपड़े, मैं वही पहन लूँगा। उन्होंने अपने लिए कपड़े नहीं खरीदे। उसकी मम्मी से बोलती है तो मम्मी कहती है, नहीं नहीं बेटा, मेरे पास भी तो बहुत है, मैं पहन लूँगी। इस तरह करते करते वो लोग अपने लिए कपड़े तक नहीं बनवाते हैं। पूजा के घर में बहुत सारी चीज़ों की कमी भी रहती है, लेकिन उन्होंने वो सब कमी को कभी पूरा करने, उन्होंने एक एक पैसा बचा कर बस रखा था कि मेरी बेटी की शादी में किसी चीज़ की कमी ना हो। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हर पिता या पापा यही कोशिश करते हैं कि हमारी बेटियों की शादी अच्छे से अच्छे घर में हो, और वो एक एक पैसा जोड़ना चाहते हैं। माँ भी हर एक चीज़ बचा बचा के रखती है कि मैं अपनी बेटी की शादी में ये दूंगी। तो इसी तरह इनके, इसके भी माँ बाप पूजा के भी यही सब कर रहे थे। उन्होंने एक पैसा, एक एक पैसा कभी भी फिजूल खर्ची कहीं नहीं करते थे, बिल्कुल एकदम एक एक पैसा बचा कर रखते थे। बस पूजा को जो चाहिए होता था वो उसे नहीं करते थे, क्योंकि पूजा उनकी इकलौती बेटी थी और वो नहीं चाहते थे कि मेरी बेटी को किसी चीज़ की कमी महसूस हो। तो इस तरह करते करते शादी की तैयारी करने लगे। पूजा को ससुराल वालों के लिए कपड़े, जो भी सामान शादी में दिए जाते हैं तिलक के, सब धीरे धीरे उन्होंने सब चीज़ की व्यवस्था कर ली। सब कुछ शादी संपन्न बस करने के लिए दिन नज़दीक आते जा रहे थे। पूजा सब कुछ देखती और सोचती कि मेरे पापा मेरी रात दिन इतना मेहनत करके मेरे लिए एक एक पैसा जोड़ कर इतनी मेहनत कर रहे हैं और मेरी शादी के लिए वो सब ये सब देखती, लेकिन अब वो क्या कर सकती थी, चुप रहती। उस अपने पापा को कहती कि पापा आप इतना सब कुछ करने की क्या ज़रूरत है, तो वो कहते नहीं बेटा, हर पिता को करना पड़ता है, मैं भी वही करना चाहता हूँ, कहीं ते, तेरे ससुराल वाले को बुरा ना लगे, उनकी खातिरदारी में कोई कमी नहीं जाए। इस तरह दिन बीतते गए बीतते गए बीतते गए, एक एक शादी का दिन नज़दीक आने लगा। तो फिर ससुराल वालों के तरफ से फ़ोन आता है कि समधी जी, बाराती जो जाएंगे उनकी अब हमने आपसे कोई डिमांड नहीं की, लेकिन आपसे बस एक निवेदन है कि आप बारातियों का स्वागत अच्छे से करिएगा, क्योंकि बाराती अगर नाराज़ होकर आएंगे तो वो मेरी बेइज्जती होगी इससे। तो उसके पापा बोलते नहीं नहीं समधी जी आपको शिकायत का कोई, उन्होंने रात दिन एक करके बहुत ही अच्छा कैटर्स बुक किया, सारी अरेंजमेंट बहुत ही अच्छे से होटल में, एक छोटे से होटल में की, लेकिन था बहुत अच्छा होटल। उन्होंने सब कुछ अच्छे से अच्छा किया, सब कुछ होटल की शादी तो आप समझ सकते हो छोटी भी होटल की शादी कितना अच्छा, और वहाँ पे कैटर्स भी उन्होंने बहुत ही अच्छा लिया, कैटर्स भी बहुत, और वो होटल क्या मतलब मैरिज हॉल ही था बहुत, लेकिन वो उसको सब लोग होटल ही बोलते थे क्योंकि उसकी सुख सुविधा जो थी बहुत ही अच्छी थी। तो उन्होंने इसीलिए कैटर्स बाहर से किया, अच्छा कैटर्स किया कि खाने में कहीं सब टेस्ट अच्छा मिले, सबको बाराती नाराज़ ना हो। उन्होंने अच्छा से अच्छा खोज कर कैटर्स बुक किया, सब कुछ मन मुताबिक कर रहे थे। एक एक चीज़ उन्होंने हर चीज़ वहाँ पे जा जा कर चेक करते। इस तरह करते करते शादी के दिन नज़दीक आ गई। तो उनके रिश्तेदार भी बोलते कि भाई साहब आप ये सब पैसा इस शादी में लगा दे रहे हो, आगे आपके का काम कैसे चलेगा, आपके पास पूजा के जाने के बाद तो कोई नहीं होगा, कहाँ से आप क्या करोगे। तो वो कहते मेरी यही तो ज़िम्मेदारी है, उसके बाद तो हम दोनों रहेंगे, अपना कैसे भी रह लेंगे, बस मेरी बेटी की शादी अच्छे से हो जानी चाहिए, मेरी बेटी की शादी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। पूजा ये सब सुनती और मन मन रोती भी कि मैं क्या करूँ, ये सब बातें उस वो अंदर अंदर सोचती ही रहती थी। तो उसने एक दिन अपनी फ्रेंड से बोला, यार उसकी फ्रेंड थोड़ी अमीर रहती है, तो उससे बोलती है कि यार तेरा तो कुछ नहीं, तेरे पापा के पास तो बहुत ज़्यादा है, मेरे पापा बेचारे सब कुछ अपनी जमा पूंजी मेरी शादी में खर्च कर रहे हैं, ये देख के मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। तो उसकी फ्रेंड बोलती है क्या करेगी, ये दुनिया की रीत ही है, हर पापा मम्मी को ये करना ही पड़ता है, तो तू क्या कर सकती है। तो कहती है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बताओ मेरे पापा सारी जमा पूंजी अपनी खर्च कर दे रहे हैं, अपने लिए एक कपड़ा भी नहीं, मम्मी भी अपने लिए एक कपड़ा नहीं बनवा रही है, तो ये सब देख के मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। तो उसकी फ्रेंड कहती है कि क्या करेगी, तो अब जो हो रहा है उसे होने दे। तो उसकी फ्रेंड कहती है कि अगर तुझे बुरा ना लगे तो मैं तेरी कुछ मदद करूँ। तो वो कहती है नहीं नहीं नहीं, ये तो मेरे पापा के लिए और भी मेरे स्वाभिमान पे उनकी चोट लगेगी, और नहीं नहीं तू मत कुछ कर। तो उन्होंने वो उसे अपनी फ्रेंड को मना कर देती है। इत्तेफाक से इसकी मौसी आती हैं, उसकी मौसी बहुत पैसे वाली रहती हैं, तो वो अपनी कहते हैं ना बहन की बेटी को गिफ्ट देते हैं, तो वो जानती थी कि ये लोग ऐसे तो लेंगे नहीं, तो वो शादी में गिफ्ट के तौर पर अपनी बहन को साड़ी गिफ्ट करती है और बोलती है दीदी आप इसे ही पहनना, मेरी बहुत इच्छा है कि आप इसे पहनना। तो बहन कहती नहीं नहीं मैं भी ये मैं क्या, मेरे पास है साड़ी, मैं पहन, नहीं नहीं नहीं। वो जानती थी कि वो साड़ी नहीं खरीदी है, वो उसकी बहन सब बातें जानती थी, लेकिन वो उनके स्वाभिमान को चोट नहीं पहुँचा, तो वो बोलती नहीं नहीं दीदी आप मुझे ये पहनोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। तो उसकी दीदी मान जाती है, कहती अच्छा भाई तेरी इतनी मन है, तो सब वो तैयार करा देती हैं। और इसके पापा को भी कहा जाता है, तो उसके पापा कहते नहीं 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 मैं तो नहीं आया लूँ। तो उसके पापा कहते मेरे पास तो जो है मैं वही पहन लूँगा। उसकी मौसी उसको शादी में देने के लिए बहुत सारा गिफ्ट लाती है और कहती है पूजा ये सब मैं तेरे लिए लाई हूँ। बहुत सारा गिफ्ट था, साड़ी कपड़ा बहुत सारे चीज़ें उसके लिए लाई थी। तो पूजा सब गिफ्ट के तौर पे रख लेती है। जब शादी का दिन आता है तो उसके पापा सब मेहनत करते हैं, नीचे ऊपर सारे लोग को लगाए रहते हैं, भाई सब कैटर्स भी लगे रहते हैं, तो आप तो जानते हो कि सब अपने से बनाते हैं। लेकिन उसके पापा बार बार जाकर चेक करते, सबसे कहते कि देखो भाई कहीं कोई कुछ कमी ना रह जाए, उन लोगों को कोई बुरा ना लग जाए। इस तरह करते करते वो शादी का सब इंतज़ाम अच्छे से हो जाता है। शादी बारात भी आ जाती है, बारातियों का स्वागत भी बहुत अच्छे से होता है, जयमाल भी हो जाती है, शादी भी रात को सब चीज़ अच्छे से निपट जाती है। आप सब कहते हैं पूजा के विदाई का समय हो गया है, विदाई करवाइए। पूजा भी सबसे मिलती है और सबसे जैसे नॉर्मल लड़की अपने माँ बाप गले लपेट कर रोती है, अभी पूजा अपनी मम्मी से लिपट कर रो ही रही थी, तब तक दूल्हा और उसके फ्रेंड और उसका जीजा तीनों लोग आपस में बात कर रहे थे। यार ये कैसा रसमलाई था, बिल्कुल पानी पानी, ये पनीर की सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी यार। यहाँ से चलने के बाद सबसे पहले किसी होटल, अच्छे से होटल में चल के खाना खाएंगे। उसका दोस्त खूब ताली बजा के, हाँ यार कैसे तेरे उस उस लड़के को बोलते, वो तो लड़का भी बोलता है उसको मना करना चाहिए तो, तो वो बोलता है हाँ यार सही कह रहा हूँ, मैंने भी खाया था, टेस्ट मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा था, चलो यहाँ से चलते हैं, उसके बाद घर पहुँचने के बाद किसी अच्छे से होटल में जाएंगे और पार्टी करेंगे, तुम लोग घबराओ मत। पूजा ये सब अपनी मम्मी से लिपट कर रो रही होती है, लेकिन वो सारी बातें सुन लेती है। अब पापा के पास आती है, लिपटती है, तो उसके पापा उसको गाड़ी में बैठाने जाते हैं, तो बोलती है नहीं पापा मैं गाड़ी में नहीं बैठूंगी। तो उसके सब लोग हक्के बक्के, क्यों, अभी तो सब कुछ अच्छा है, कहीं कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल शांत, कहीं कुछ नहीं। तो बोलते बे, बेटा तुम ऐसे क्यों कह रही हो, तुम क्यों नहीं बैठोगी? कहती है पापा मुझे दो मिनट दीजिए। वो जाती है दूल्हे के पास और उसके दोस्त और उसके जीजा जहाँ खड़े रहते हैं, कहती है कि आप लोगों ने दो मिनट नहीं लगाया मेरे पापा के जो इतने रात दिन की मेहनत थी उसको ख़राब करने में, कितनी आसानी से आप लोगों ने कह दिया रसमलाई एकदम पानी था, पनीर की सब्ज़ी तो बिल्कुल अच्छी नहीं थी, शादी कोई ख़ास नहीं थी, चल के यहाँ से होटल में खाएंगे। लेकिन क्या आप लोग को पता है कि आज के लिए उस शादी मेरी अच्छे से करने के लिए मेरे माँ बाप ने कितनी कीमत चुकाई है? नहीं पता है ना, क्योंकि आप लोग सब पैसे वाले हो। चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ। मैं छोटी थी, मेरे पापा एक आइसक्रीम लाते और मुझे देते, लेकिन अपने लिए कभी एक आइसक्रीम नहीं खाई। मेरी माँ ने कभी फेस्ट कोई भी फेस्टिवल पड़ता मेरे लिए नए कपड़े खरीद देते, लेकिन अपने लिए ये लोग कभी भी कपड़े नहीं खरीदते थे। आज भी आपको पता है मेरे पापा जो अंदर बंडी पहने हुए हैं उसमें सौ छेद होंगे कम से कम। और मेरी माँ ने जो ये नई साड़ी आपको दिख रहा है कि मेरी माँ ने नई साड़ी पहनी है, ये इनकी बहन की दी हुई है। आपको पता है मेरे घर में कुछ भी ज़रूरत का बहुत ज़्यादा सामान नहीं है, क्योंकि मेरे पा पापा मम्मी ने सारी एक एक पैसे मेरी शादी के लिए जोड़ कर रखा था। और आपने कितनी आसानी से कह दिया रसमलाई, क्या रसमलाई मेरे पापा ने बनाई थी? क्या पनीर की सब्ज़ी मेरी मम्मी ने बनाई थी? उन्होंने तो अच्छा से अच्छा खोज कर कैटर्स बुक किया था कि खाना अच्छा से अच्छा बना, उसमें कोई कोई नुक्स ना निकाल सके। अब कैटर्स ने ठीक नहीं बनाया तो उसमें मेरे पापा की क्या गलती है? मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि सभी लोग आते हैं, खाना खाते हैं और चले जाते हैं शादियों में, लेकिन किसी ने कभी ये सोचा कि उस एक दिन की खाने के लिए उस माँ बाप ने कितने त्याग किए होंगे? आपको क्या पता है? नहीं पता, क्योंकि आप लोग के घर में कोई बेटी नहीं है। आपके घर में आप लोग पैसे वाले हो, लेकिन आपने कितनी आसानी से कह दिया। अब मेरे माँ बाप ने एक एक चीज़ जुटाने के लिए कितने रात दिन, मेरी माँ ने मशीन से कपड़े सिले, मेरे पापा ये छोटी सी दुकान में रात दिन बैठे रहते थे, कितने मुश्किलों से मुझे पाला, लेकिन मुझे सब कुछ दिया। और आज भी वो मेरी खुशी के लिए कि मुझे कुछ सुनना ना पड़े, मेरी ससुराल में इज्जत बढ़े, कहीं कोई मुझे कोई ताना ना दे। और आप सबने तो यहीं से स्टार्ट कर दिया। मैं कैसे आपके साथ चल दूँ? मैं नहीं जा सकती आपके साथ। जो इंसान मेरे माँ बाप के किए हुए इतने कैसे कैसे मुझे पाला पोसा, उस चीज़ को नहीं समझ रहा है, मैं आप आपके साथ कैसे चल दूँ? मैं आपके दोस्त को नहीं कुछ कैसे, आपके जीजा को, आप खुद सुन रहे हो और कुछ नहीं, आज आप सुन रहे हो, कुछ नहीं कह रहे हो, तो आगे के लिए कैसे? मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी हूँ, कल को मेरे माँ बाप को मेरी ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे नहीं लगता कि आप कभी मुझे उनकी ज़रूरत में साथ दोगे, तो मैं आपके साथ नहीं जा सकती। अब लड़का बहुत शर्मिंदा होता है जो उसका दूल्हा रहता है। अब उसको अपनी जो गलती रहती है वो रियलाइज़ होती है। उसने कहा वो ये बात है, वो उस लड़की को बहुत मानता था, उससे शादी होने वाले से अटैचमेंट भी बहुत ज़्यादा था, और उसकी बातें सुन के उसके भी दिल को कहीं ना, तब उसके पापा आते हैं, कहते हैं शैतान, इतनी अच्छी लक्ष्मी जैसी बेटी मिल रही है हमें, समधी जी आप मुझे निराश मत कीजिए, ऐसी बेटी पाके तो मैं धन्य हो जाऊंगा। आपकी बेटी वाकई साक्षात लक्ष्मी है, आज उसने हम सब की आंखें खोल दी। आप कृपया करें और इसे मेरे साथ भेजें। तो लड़की के पापा कहते हैं मैं क्या करूँ, ये तो खुद ही जाने के लिए मना कर रही है। तो उसके पापा समझाते हैं, जो उसके ससुर रहते हैं, बेटा इन सब नादान है, इन सबको अभी दुनियादारी नहीं पता है, बेटा इन सबको माफ़ कर दो, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है, मेरी कोई बेटी नहीं है, मुझे बहुत खुशी है कि तुम मेरी बेटी बनकर आ रही हो और इन सबको माफ़ कर दो बेटा, ये सब तुम्हारी कीमत तुम्हारे पापा मम्मी की कर्ज जिन्होंने जितना मेहनत किया है वो नहीं समझ रहे हैं, एक मौका दो बेटा। तो कहती है पापा जी आप ऐसा मत करिए, आप भी मेरे पापा हैं, आप आपने नहीं कुछ किया है, मुझे इनके ये जब मेरा हमसफ़र ही मुझे नहीं समझेगा तो मैं कहते बेटा तुम्हारी बातें ठीक है। तो अब लड़का क्या मुझे माफ़ कर दो पूजा, मुझसे गलती हो गई, मुझ मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, मैं इतना नहीं इस चीज़ चीज़ सब ये लोग बोले तो मैं भी कुछ बोल नहीं पाया, तो इसके लिए मुझे। तब उसका दोस्त भी कहता है भाभी जी मुझे माफ़ कर, उसका जो जीजा रह, रहता है वो भी कहता है मुझे माफ़ कर दीजिए, कर दो मुझसे। उसकी जो भी चाचा की बहनें रहती हैं वो आती हैं, कहती हैं माफ़ कर दो भाभी, मैं इनकी तरफ से माफ़ी मांगती हूँ, आप चलो, आपका हमारे घर में बहुत बहुत स्वागत होगा। तो कहती है, फिर वो कुछ बोलती नहीं है। उसकी माँ आती है, कहती बेटा हर बेटी को ये सब कुछ ना कुछ सुनना ही पड़ता है, तू जा अपने ससुराल जा, खुश रह, इसी में हम सबकी खुशी है। कहती है माँ। तो उसके पापा कहते हैं कि नहीं, मैं जिद नहीं करूँगा अपनी बेटी से, मेरी बेटी अगर जाना चाहती है तो जाएगी, नहीं जाना चाहती तो नहीं जाएगी, उस अब ये सब कुछ उसके ऊपर है, उसे क्या करना है। तो कहती है कि मुझे पापा आपकी इज्जत से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है। तो फिर जब वो सब लोग माफ़ी मांग लेते हैं तो उसने कहती है कि मुझे आप सबसे बस इस यही ही शिकायत थी, मैं आप लोग को कोई बुरा इंसान नहीं कह रही हूँ, लेकिन आप सबने मेरे पापा के ने इतने मेहनत से जो एक एक पैसा जोड़कर इकट्ठा करके कैटर्स कोई मेरे पापा नहीं थे, तो इसलिए मुझे बुरा लगा। और आप सबसे मैं कहना चाहती हूँ, ये मेरी ही बात नहीं है, आप सब कहीं भी जाएं, किसी के भी शादी में, किसी भी लड़की के, तो आप सब खाने में बुराई मत निकालना, क्योंकि उस एक दिन के खाने के लिए ना जाने उसके माँ बाप ने कितना जत्न किया होगा, कितना त्याग किया होगा। तो सब लोग उसे माफ़ी कहते हैं, वाकई आपकी बेटी बहुत ही, फिर खुशी खुशी वो ससुराल जाती है। सब लोग उसे कहते हैं बेटी हो तो ऐसी, सब ससुराल जाती है, वहाँ पे उसका बहुत ही अच्छे से स्वागत होता है। उसकी सास उसकी आरती उतारती है। उसको जब ये बातें पता चलती है तो कहती है कि मेरे घर में तो सचमुच में लक्ष्मी आई है। इस तरह सब कुछ अच्छे से हो जाता है। उसकी शादी भी बहुत अच्छे से संपन्न हुई थी। कहीं कोई बस विदाई में अगर वो लोग ऐसी बातें नहीं करते तो पूजा ऐसा कदम नहीं उठाती। इसलिए मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सब भी अगर कहीं भी किसी भी लड़की की शादी में जाते हैं तो वहाँ के बने हुए खाने को में कोई भी नुक्स ना निकालें, क्योंकि उस एक दिन के खाने के लिए, अरेंजमेंट के लिए ना जाने उसके माँ बाप भाई ने कितना त्याग किया होगा, कितने अपने ख्वाहिशों को दबाया होगा। बस मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सब भी पूजा की बातों, पूजा की तरह बातों को समझें और अपने माँ बाप की अगर इंसल्ट होती है तो ऐसा कुछ कदम आप भी उठाएं, आप भी उन लोगों को इस बातों को समझाएं। ये नहीं कि आप एकदम जिद पकड़ के बैठ जाएं कि नहीं नहीं हमको शादी, आप उनको उन बातों को समझाएं प्यार से, जैसे पूजा ने किया, समझाया अपनी बातों को। बस मैं यही आप सबको इस कहानी के माध्यम से समझा रही थी। आगे भी मेरे चैनल पे बहुत सारी स्टोरी है, आप सब सुमन की, निशा की बहुत सारी ना जाने ऐसी बहुत सारी स्टोरी है, आप उन सबको भी देखें। ये स्टोरी कहीं ना कहीं हमारे समाज में ऐसी घटना होती रहती है। मैं, मैं, मैं स्टोरी के माध्यम से आप सबको बस एक आईना दिखाती हूँ कि अगर आपके साथ या आपके आसपास ऐसी घटना घटित होती है तो आप सब पहले से सचेत रहें। और भी मेरे चैनल के बहुत सारे वीडियो हैं, आप उन सबको भी देखें। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ देखने के लिए मेरे चैनल reetumoment चैनल को देखते रहें। जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.